नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। हिंदुस्तान एक मल्टी फेथ राष्ट्र है या देश है। अलग-अलग धर्मों के लोग यहाँ रहते हैं। मुसलमान इस देश के सबसे बड़ी माइनॉरिटी है। 2011 के सेंसस के हिसाब से 14.2 परसेंटेज पॉपुलेशन इस्लाम में विश्वास रखते हैं। हिंदुस्तान में अलग-अलग धर्मों के लोग रहने के बावजूद हम लोग एक दूसरे को शायद बहुत कम जानते हैं। हम लोगों के कुछ स्टीरियोटाइप फिक्सेशंस या नोशंस हैं मुसलमानों के बारे में ख़ास तौर पे। बहुत हद तक ये संघ परिवार की जो पब्लिसाइज्ड कैंपेन है कि इस्लाम हिंदुस्तान में इन्वेजन्स के रूट आया, शायद उसी के आधार पे बनता है। हम लोग ये इग्नोर करते हैं कि इस्लाम बहुत पहले आया, समुद्र के रूट से आया, दक्षिण भारत में आया। दक्षिण भारत के बारे में इन एनी केस मैं मानता हूं कि शायद संघ परिवार की जो सोच है उसमें एसेंशियली नॉर्थ और वेस्टर्न इंडिया ही है। भारत का करके जो परिकल्पना है उनकी, वो नॉर्थ और वेस्टर्न इंडिया की ही है, दक्षिण नहीं है उसमें। तो दक्षिण में मुसलमान नहीं इस्तेमाल किए जा सकते उनकी अपनी politics को फर्दर करने के लिए। काफ़ी जटिल इश्यूज हैं हमको, लेकिन समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये हमारी वास्तविकता है कि हमारे साथ हमारे 14.2 परसेंट कम से कम मुसलमान भाई इस देश के बाशिंदे हैं। उनको उतनी ही इज्जत मिलनी चाहिए जितनी हम सबको मिलती है। इन सब तमाम चीज़ों के बारे में बात करेंगे। आ, हमारे साथ हैं Hilal Ahmed. इनसे बात करने का, हिलाल भाई आ, बहुत ही सीनियर पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं हिंदुस्तान के, हमारे इस कार्यक्रम में पहले भी आते आए। इनसे इस समय बात करने के पीछे एक छोटा सा इनका एक पर्सनल माइलस्टोन भी है। इनकी पहली किताब हिंदी में अल्लाह नाम की सियासत अभी कुछ ही समय पहले रिलीज हुई है। एसेंशियली मुस्लिम रिलेटेड जो मुद्दे हैं उसको उन्होंने बहुत ही वाइड कैनवस के तौर पे उसको टैकल किया है। पूरी किताब के बारे में तो बात नहीं होगी, लेकिन कुछ-कुछ जो इम्पोर्टेंट मुद्दे हैं जो किताब में टच किए गए हैं और जो अभी तक जो मैं बोला हूं उससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। हिलाल भाई, सबसे पहले तो हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद और आपको इस किताब के लिए बहुत बहुत बधाई।
Thank you.
अमूमन होता नहीं है हिंदुस्तान में कि हम लोग एकेडमिक डिस्कोर्स या फिर हमारी राइटिंग हम लोग अंग्रेज़ी में ही करते हैं।
हम्म।
हिंदुस्तानी या हिंदी या फिर लोगों की बोलचाल की भाषा में बहुत कम होती है।
हम्म।
ये आपने किया है, हम उम्मीद करेंगे कि आप आगे भी अंग्रेज़ी के साथ साथ आप लिखते रहेंगे।
जी।
सबसे पहले जो एक छोटा सा मतलब लाइट हार्टेड बात से शुरू करता हूँ कि आपसे बात तो कर रहे हैं मुसलमानों की, लेकिन आप मुसलमान तो लगते नहीं हैं।
हम्म।
You don't look like a Muslim.
हम्म।
एक सोच है कि मुसलमान को कैसा दिखना चाहिए, उसमें आप फिट नहीं हो, तो उस टेम्पलेट में आप नहीं फिट होते।
हम्म। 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 हम्म।
आप टोपी नहीं पहन के बैठे हुए हैं, आपकी दाढ़ी नहीं है, आप पैंट कमीज पहन के, आप बिल्कुल मेरे तरह से ही एक मध्य वर्ग इंग्लिश स्पीकिंग हिंदुस्तान की क्वासी एलिट के हिस्से में आते हैं। तो आप मुसलमान कैसे?
ये थोड़ा सा जटिल सवाल है और ये जो इस किताब की जो भूमिका है हाँ हाँ वो भूमिका दरअसल मेरी निजी कहानी है।
जी, काफी हद तक मतलब इसको आपने एक्सप्लोर किया है। हाँ जी।
ये कहानी मैं लिखना नहीं चाहता था, तो इस कहानी को लिखवाने के पीछे कुछ और लोगों का षड्यंत्र भी है। उसमें मैं बहुत साफ तौर पर कहूँगा, हमारे मित्र हैं योगेंद्र जी, मेंटोर भी हैं, मित्र भी हैं योगेंद्र यादव।
जी, योगेंद्र यादव
आ, मेरे गुरु हैं सुदीप्त कविराज। आ, मेरे एक अन्य गुरु हैं जिन्होंने मुझे, जिनके, जिनको ये किताब समर्पित है, मणिंद्र ठाकुर, और वो मेरी इस पूरी यात्रा में मेरे साथी हैं।
जी। हम्म।
उन्होंने ही इस बात का विश्वास मुझे दिलाया कि मैं लिख भी सकता हूँ और लिखने पढ़ने का काम भी कर सकता हूँ।
हम्म।
<clears throat> तो मैं थोड़ा सा इसमें मुझे लगा कि मैं बहुत कोई इतना ज़रूरी आदमी तो हूँ नहीं कि जो अपनी कहानी सुनाए, लेकिन जो सवाल आपने पूछा वो बिल्कुल कतई तौर पर कहीं ना कहीं मेरे अपने पहचान और मेरे बहुत सारे जो मुसलमान दोस्त हैं उनकी पहचान से जुड़ने वाला सवाल है।
जी।
आ, मैं शुरू में जिस परिवार से आता हूँ वो परिवार धार्मिक नहीं था, मतलब ऐसा नहीं था कि धर्म को लेकर कोई बहुत सेकुलर विमर्श रहा हो तथाकथित, लेकिन मेरे परिवार में मुझे किसी ने कभी ये नहीं कहा कि नमाज़ पढ़नी चाहिए।
जी। जी।
ये नमाज वाली बात जो है वो कहीं से अचानक कहीं दूसरे दूसरी जगहों से आई। जब मैं स्कूल में था तो मेरे एक टीचर थे और तमाम मुसलमान बच्चे जुमे के दिन नमाज़ पढ़ने जा रहे थे, तो उन्होंने मुझको बुलाकर ये पूछा कि तुम क्यों नहीं जा रहे हो? तो मैंने कहा कि जो चीज़ मुझे दिखती नहीं उस पर मैं विश्वास नहीं कर सकता।
हम्म।
तो उन्होंने सवाल को बहुत ही सीरियसली लिया और उन्होंने ये कहा कि अगर तो फिर तुम इस्लाम के बारे में कितना जानते हो? तो मैंने उनको बड़ा ये कहा कि मैं तो नास्तिक हूँ।
हम्म।
अच्छा, जिस तरह के स्कूल से, प्राइमरी स्कूल से मैं आया था, वहाँ पर जो मेरे अध्यापक थे उन्होंने ये कहा कि देश प्रेम, राष्ट्र बड़ी चीज़ें हैं, धर्म छोटी चीज़ है।
बिल्कुल जी।
इस तरह के परिवेश, इस तरह की स्कूलिंग से मैं आया था
नास्तिक होना ज़्यादा फैशनेबल भी होता था।
और और फैशनेबल भी था। और ये मैं नाइन्थ क्लास की बात बता रहा हूँ, नवीं क्लास की बात है।
जी।
तो उन्होंने कहा कि अगर हम किसी चीज़ को पढ़ते नहीं हैं तो उस पर हमें राय बनाने का कोई हक नहीं है, आप इस्लाम के बारे में नहीं जानते।
हम्म।
तो मुझे उन्होंने दो तीन किताबें दी, किताबें जो मैंने पढ़ी तो मुझे थोड़ी दिलचस्पी आई। और ये वो दौर था जब बाबरी मस्जिद का ज़माना शुरू हो चुका था और मैं अपने इस स्कूल से निकलकर दूसरे स्कूल में, जो कि डीएवी स्कूल था, वहाँ आ गया था।
जी।
अब डीएवी में बिल्कुल ना।
और वो पूरी तरह से एक तरह से हिंदू राष्ट्रवादी स्कूल उसी तरह का माहौल था, वही पढ़ाया जाता था।
एब्सोल्युटली हाँ। तो उसमें सवाल ये हुआ कि आखिर हमारी अपनी पहचान क्या है, मुसलमान पहचान क्या है? क्योंकि अभी तक जो नास्तिक वाली बात थी और एक तरफ वो चीज़ चल रही है, एक तरफ मैं पढ़ भी रहा हूँ, एक तरफ तबलीग जमात का असर बढ़ रहा है, तो मैं उस बहुत छोटी उम्र में मैं नमाज़ पढ़ना शुरू कर दिया। लेकिन वो दो साल चला। दो साल बाद मैं फिर मेरे दिमाग में ये सवाल आया कि ये बात तो सही है कि कुरान के हिसाब से पैगंबर भेजे गए, लेकिन भाई पैगंबर भेजने का सिलसिला मोहम्मद साहब पर क्यों रोक दिया गया? तो अब ये सवाल पूछने के लिए, फिर दूसरी बात ये कि ऐसा क्यों हो कि सारे अच्छे आदमी मुसलमान हों? मेरे जितने भी अध्यापक थे वो हिंदू थे और मेरी नज़र में किसी अच्छे मुसलमान और एक अच्छे हिंदू में कोई फ़र्क नहीं था।
जी।
तो ये सवाल मेरे में, मैं ये सवाल पूछता था, तो इस सवाल को लेकर जो भी हमारे आलिम लोग थे वो अनकंफर्टेबल हो जाते थे। तो तब मैं उसी दौर में मैं बीए के, तब मैं निकल कर और जाकिर हुसैन में बीए में आ गया और बीए में मेरी मुलाकात हुई मणिंद्र नाथ ठाकुर से, जो मेरे टीचर थे।
जी। जी।
और उन्होंने ये कहा कि भाई आप सभी धर्मों को अगर आप धर्म का थोड़ा हटाकर देखेंगे तो ये सामाजिक आंदोलन है, और अगर हम सामाजिक आंदोलन की नज़र से धर्म को देखेंगे तो हमको उसमें हर धर्म में कुछ ना कुछ एक स्ट्रगल करने की कैपेसिटी मिल जाएगी। अब इस दौर में मैं जब जाकिर हुसैन कॉलेज में आया तो मैं जाहिर सी बात है कि मैं मार्क्सिज्म की तरफ में मेरा अट्रैक्शन बढ़ता चला गया।
जी।
अब ना तो मैंने अपना जो शुरुआती हिंदी प्रेम, राष्ट्रवाद जो मुझे स्कूल से मिला था उसको छोड़ा, नमाज को मैंने नहीं छोड़ा क्योंकि Islam में मुझे बहुत अच्छी चीज़ें मिली।
जी।
जब मैंने मार्क्सवाद को पढ़ा तो मुझे लगा कि दरअसल इसमें और मेरी जो Islam की सोच है उसमें कोई फ़र्क नहीं है। और इस पूरी कहानी में एक व्यक्ति मेरे साथ चल रहे थे, वो गांधी थे। और जो मेरे मार्क्सवादी अध्यापक मुझको मिले थे यूनिवर्सिटी में वो सभी गांधीवादी भी थे। तो मुझे ये लगा कि कहीं ना कहीं पर गांधी, मार्क्स, मोहम्मद ये कहीं एक ही बात कर रहे हैं, और वो बात है आ, हक की लड़ाई।
हम्म। हम्म।
और इसीलिए ये चीज़ मेरे कहीं मन में बैठ गई। तो मुझ मुझे ऐसा लगता है कि ये तो मेरी अपनी निजी एक कहानी है, लेकिन इस तरह की कहानी मेरे ख्याल से बहुत सारे मुसलमानों की होगी और बहुत सारे हिंदुओं की भी होगी।
जी। जी। बिल्कुल।
तो इसलिए इस तरह हम जैसे लोगों का जो सेगमेंट है वो अपनी बात को इस तरह से अभी तक कह नहीं पाता है। तो जब योगेंद्र जी से बात हुई, मणिन जी से बात हुई, प्रोफेसर कविराज से बात हुई, तो उन्होंने कहा कि नहीं तुम्हें लिखना चाहिए, ये तुम्हारे जो अपने तजुर्बे हैं। तो मुझे ये लगा कि मैं काफ़ी दिनों से हिंदी की बहुत सारी चीज़ें मैंने लिखी हैं, तो उनको मैं एक जगह पर संकलित करता हूँ और उसके ऊपर ये इंट्रोडक्शन लगाता हूँ जो मेरी अपनी कहानी है।
बिल्कुल।
आखिर वो कौन सा मज़हब है जिसको मैं मानता हूँ? क्योंकि जब जैसे ही हम मार्क्सवादी धारा में आए तब बहुत सारे लोगों ये बहुत लोगों को बड़ा अजीब लगता था कि मैं नमाज क्यों पढ़ता हूँ।
दरअसल जी, दरअसल क्या आपने कहा ना मैं नमाज क्यों पढ़ता हूँ, हम आपसे उम्र में थोड़ा बड़ा होने के चलते थोड़ा एक प्रीवियस जनरेशन के हैं। हमारे जनरेशन में ये माना जाता था कि आपको प्रोग्रेसिव होने के लिए आपको एथिस्ट होना अनिवार्य है।
हम्म।
अ, तो समस्या ये होती है कि जब आप किसी के करीब आते हैं, जैसे मुझे सबसे पहला जो करीब हुआ था किसी के साथ कि हम बात कर रहे थे जो हमारी तरह ही एक तरह से सेक्युलर फेलो ट्रैवलर थे, तो बात करते करते अचानक उन्होंने अपनी हज की यात्रा के बारे में रेफरेंस किया। तो मुझे फॉर अ स्प्लिट सेकंड मुझे बहुत अजीब लगा। मैंने उस कॉन्वर्सेशन को ज़्यादा कैरी ओवर नहीं किया क्योंकि सोशल सर्किट मतलब सिचुएशन में बात हो रही थी तो इम्पोलाइट नहीं हो सकते।
हम्म।
लेकिन रात को मैं बहुत देर तक सोचता रहा। तब हमको लगा कि शायद हम लोगों की जो हिंदुस्तान में जो सेक्युलर है उन लोगों को ये लगता था कि हमको इनहेरेंटली एथीस्ट होना अनिवार्य है अगर आपको अच्छा सेक्युलर बनना है।
हम्म। हम्म।
लेकिन हिंदुस्तान की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को देखते हुए अब मैं मानता हूँ कि ये अपना मैटर ऑफ चॉइस है। मैं अभी भी एक तरह से एथीस्ट तो नहीं हूँ लेकिन एग्नोस्टिक हूँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैं ये नहीं मानता कि आपको सेक्युलरिस्ट होने के लिए आपको एथीस्ट या एग्नोस्टिक होना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
आप बहुत पक्के बिलीवर हो सकते हैं और उसके बावजूद आप सेक्युलर पर्सपेक्टिव आपका हो सकता है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए मैंने आपसे शुरुआत की कि आप मुसलमान नहीं दिखते हो फिर भी आप सेक्युलर हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक एसेंशियली इसको आपके किताब में एक चीज को जो हिंदुस्तान में मतलब इंडिया, भारत, हिंदुस्तान जो भी नाम से हम कहना चाहें, और इस्लाम, दो तरीके से देखा है आपने कि फोरग्राउंड में आपने इंडिया को सिचुएट किया है इस्लाम को बैकग्राउंड में रख के, और उसको वाइस वर्सा रिवर्स किया, इस्लाम को देखा है इंडिया को बैकग्राउंड, कि दो तरीके से देखा जाता है आपने कहा है।
हम्म। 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 हम्म।
इसके बारे में मैं आपसे सुनना चाहूंगा कि आप इसको कैसे, मतलब आपका जो ये फॉर्मुलेशन है इसके बारे में जरा बताइए।
हम्म। देखिए, एक तो है पूरा एक टेक्सचुअल ट्रेडिशन है। हम ये मानकर चलते हैं कि जो कुछ भी कुरान में लिखा है वो मुसलमान करते हैं, और ये इतनी बड़ी भ्रांति है कि अगर कुरान में लिखा है कि आप पाँच वक्त नमाज़ पढ़ें तो हम ये मानकर चलते हैं कि सारे मुसलमान पाँच वक्त नमाज़ पढ़ेंगे।
जी। हम्म।
तो जो टेक्स्ट और प्रैक्टिस का जो फ़र्क है आमतौर पे इसको हम धूमिल कर देते हैं। एक दूसरी बात यह है कि जब हम ये कहते हैं कि इस्लाम भार, भारत में बाहर से आया, तो ये बात कर रहे हैं, मतलब ये बड़ा बेतुका सा मुझे लगता है कि ये बाहर अंदर का तसव्वुर कहाँ से है।
जी।
जब जिस जिस दौर की हम बात कर रहे हैं मध्यकाल की, वहाँ कोई नक्शा नहीं है, वहाँ कोई बॉर्डर नहीं है, वहाँ कोई पासपोर्ट नहीं है। तो आप किस तरह से एक, एक बनारस में रहने वाले व्यक्ति के लिए अजमेर भी बाहर है और मक्का भी बाहर है, उसके पास कोई ये इस उस दौर में ऐसा कोई इमेजिनेशन नहीं हो सकता कि वो एक नक्शे के साथ में अपने तसव्वुर के दूर जो है वो हाँ हाँ तो इसीलिए जो वतन का तसव्वुर है वो कॉन्सेप्ट ही नहीं है।
कि वो कहे कि अजमेर से ज़्यादा दूर आ, मक्का है नहीं कह सकता क्योंकि वो कॉन्सेप्ट नहीं एग्जिस्ट करता है। हाँ।
तो ये बाहर अंदर वाली बात क्या है जो पूरा संघ परिवार करता है? कौन सा बाहर कौन सा अंदर? तो ये और वो एक बड़ा अजब सा एक श्लोक सुनाते हैं ऋग्वेद का और मुझे लगता है कि उस श्लोक के अलावा उन्होंने कभी ऋग्वेद मैं डीएवी से पढ़ा हूँ मैं अपने आप को वैदिक कह सकता हूँ और पूरे दावे से कह सकता हूँ। मुझे पूरा यकीन है उन्होंने उस श्लोक के आगे आगे पीछे कुछ नहीं पढ़ा है। जो और वो श्लोक भी आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं सावरकर पर आपने काम किया। वो श्लोक भी सावरकर का फेवरेट श्लोक है। लेकिन जो ये जो बाहर अंदर का तसव्वुर है विचार जो हैं वो कभी बाहर अंदर से नहीं आते हैं। विचार चलते रहते हैं और उसमें से एक हिस्सा आप अपने प्रैक्टिस के साथ में उसको आत्मसात कर लेते हैं। तो इसीलिए ये इतना जटिल है मामला कि आप किस विचार को मानकर चलते हैं एक प्री मॉडर्न दुनिया में। लेकिन जैसे ही मॉडर्न दुनिया आती है आपकी गिनती का तसव्वुर शुरू हो जाता है। सेंसस होती है आप इस तरह गिने जाते हैं कि कितने मुसलमान हैं कितने हिंदू हैं और इसी से मेजोरिटी और माइनॉरिटी का विमर्श निकलता है।
का हाँ।
तो और ये अगर हम देखें तो फिर जब मेजोरिटी और माइनॉरिटी का का मामला निकलता है तो फिर ये कि आखिर यहाँ कौन से बहुसंख्यक हैं कोई कौन से अल्पसंख्यक हैं और अगर वो अल्पसंख्यक हैं तो उनकी पुण्य भूमि कहाँ है। तो ये बड़ी बेतुकी बात है क्योंकि विचार एक ट्रैवल करते हैं। तो अगर मैं हिंदुस्तानी इस्लाम की बात करूँ, ये बैकग्राउंड सिर्फ इसलिए कि इस बात को स्पष्ट किया जा सके कि अगर मैं ये कहूँ कि हिंदुस्तान में एक ख़ास किस्म का इस्लाम पैदा हुआ तो वो ख़ास किस्म का इस्लाम ये है कि जो इस्लामिक प्रिंसिपल्स थे, जो नियम थे, वो भारत आए और वो उनके नए सांस्कृतिक अर्थ निकलते चले गए, नई प्रैक्टिसेस बनती चली गई।
जी बिल्कुल।
आपने बिल्कुल सही कहा कि सारी कहानी हम नॉर्थ India में बैठकर देखते हैं। अभी एक बहुत अच्छी किताब आई है मानसून इस्लाम, जो ये बताती है कि ना सिर्फ मुसलमान बल्कि जो यहूदी थे जो ट्रैवल करते थे कोची में, केरल में, वो भी अपने कल्चर के साथ में यहाँ आते थे, आत्मसात करते थे और उसके बाद में ये जो व्यापारियों द्वारा समुद्र के रास्ते जिन विचारों के जरिए इस्लाम दक्षिण भारत में पहुंचा है, उसने अपनी नई छवि बनाई और उसने अपने नए नियम बनाए। इसीलिए जिस बात को जी फ्यूजन हुआ, इसीलिए और हाँ और उस इस्लाम की खूबी क्या है भारतीय इस्लाम की, इसलिए अंतिम बात मैं कहना चाहूँगा, और मौलाना आज़ाद इस बात को अक्सर कहा करते थे कि दारुल इस्लाम और दारुल हर्ब तो आप, आपको पता है, और ये हिंदुत्ववादी बड़ा इसको बड़ा चढ़ा के बताते हैं कि मुसलमान ये मानते हैं कि एक दारुल इस्लाम होता है और एक वो दुनिया होती है जिसमें इस्लाम का वर्चस्व नहीं है।
और लोगों लोकल कल्चर्स के साथ इंटरेक्ट करके एक फ्यूजन हुआ और एक नया किस्म का इस्लाम बन के निकला।
लेकिन हिंदुस्तान को हिंदुस्तानी मुसलमानों ने अंग्रेज़ों के आने से पहले दारुल मुहादा कहा और दारुल अमन कहा।
और यहाँ पर खलीफा के खुतबे नहीं पढ़वाए गए, बल्कि इसको ये कहा गया ये अपने आप में एक यूनिक एंटिटी है।
जी।
और इस यूनिक एंटिटी को दारुल अमन कहा गया, यानी शांति की जगह। तो इसका मतलब हिंदुस्तानी इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी ये है कि उसने इस्लामिक प्रिंसिपल्स तक में एक जो सृजनात्मक बदलाव है उसको स्थापित किया है। दारुल अम, दारुल अमन उसका सबसे सटीक उदाहरण है।
अब अभी जब बात कर रहे थे तो आपने ब्रिटिशर्स को रेफर किया था। मैं एक्चुअली उसी पॉइंट पे आना चाह रहा था।
हम्म
आज के हिंदुस्तान में जो राजनीति में जो पॉलिटिकल Islam के तौर पे जो फैक्टर उभर के आता है <clears throat> मैंने 14.2 सेंसस फिगर भी कोट किया।
हम्म
एक तो ये कि आपने अपने बात में कहा कि मुसलमान दरअसल मोनोलिथ नहीं है लेकिन मोनोलिथ के तौर पे दिया माना जाता है क्योंकि उनको हमने नंबर डाल के बोल दिया कि ये सब माइनॉरिटी हैं। तो खैर तो बहुत हद तक जो पॉलिटिकल Islam और जो मुस्लिम डिलेमा मुस्लिम क्वेश्चन कैसे भी आप फ्रेम करें तो ये पूरी समझ जो है ये हमारी कहीं ना कहीं British understanding of Indian Islam हमारे यहाँ की मुसलमानों के बारे में उस सोच से उभर के आती है।
हम्म।
आपने अपने किताब में ये आर्ग्यू किया है कि इसके पीछे बेसिक प्रॉब्लम क्या है। समस्या ये है कि अंग्रेज़ जब आते हैं ब्रिटिश यहाँ आते हैं तो उनकी जो Islam की जो अवधारणा है वो यूरोपियन Islam और यूरोपियन मॉडल वहाँ के कॉन्फ्लिक्ट्स के बेसिस पे उनकी समझ थी और वो आके मानते हैं कि European conflict between Christianity and Islam वो यहाँ पे आके हिंदुस्तान में आके हिंदू और Islam के बीच में यहाँ पे आके वो लोकेट करा देते हैं।
हम्म हम्म।
इसके बारे में जरा मुझे बताइए।
देखिए यहाँ पर जो इसके दो जवाब मैं देना चाहूँगा। एक तो ये कि ये जो परसेप्शन है इसमें कोई क्योंकि वो उस जो उनका अपना अनुभव था यूरोप के बाद और जिस तरह से उन्होंने टर्किश एम्पायर को देखा था ऑटोमन एम्पायर को वो उसको देख कर आए थे और उनके लिए इनएविटेबल था कि क्रिश्चियनिटी और Islam में झगड़ा है और उसी से सब चीज़ें तय हो रही हैं।
जी।
इसी तरह से यहाँ भी हिंदू मुसलमान का झगड़ा है और उससे तय होंगी। समस्या तब कब आई उनके सामने? समस्या जब आई जब उन्होंने ये गिनती गिनना शुरू की।
हम्म।
जैसे मैं आपको जैसे मेरा हाँ सेंसस नहीं सेंसस ही नहीं उन्होंने हर चीज़ में गिनती निकालनी शुरू की क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि किसी भी समाज को जानने के लिए ज़रूरी है कि आप पूरा न्यूमेरिकल ब्रेकडाउन की बहुत ज़्यादा।
सेंसस। जी। न्यूमेरिकल ब्रेकडाउन की बहुत
तो मैं जो मेरा पहला काम है जो मेरी पहली किताब है वो मॉन्यूमेंट्स के ऊपर है। उन्होंने मॉन्यूमेंट्स भी गिनने शुरू कर दिए।
जी।
अब ये मॉन्यूमेंट का मामला बड़ा अजब है और मैं आपको छोटा सा उदाहरण दूँगा। मैं ये सेंसस वाला एग्जाम्पल नहीं देना चाहता।
जी।
मॉन्यूमेंट का एग्जाम्पल बड़ा दिलचस्प एग्जाम्पल है और वो उदाहरण है ताजमहल का।
जी।
ताजमहल ले लीजिए और जितने भी मुग़ल मकबरे हैं उनको अगर आप देखें जाकर तो उसको पहली बात तो आप क्लासीफाई कैसे करेंगे?
जी।
तो जो हमें क्लासिफिकेशन की कैटेगरीज दी गई थी हिंदू मुस्लिम सिख बौद्ध, इस तरह या जैन, इस तरह की कैटेगरीज या रिलीजियस क्लासिफिकेशन था, मॉन्यूमेंट्स हम उसमें डाल दिया करते थे।
जैन।
अब मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ कितना मुश्किल है हिंदुस्तान को जानना और हमारे लिए कितनी आसान है उस चीज़ को देखना। ताजमहल में अगर आप जाएँ तो आपको तीन अलग अलग स्ट्रक्चर्स दिखते हैं। एक स्ट्रक्चर है जहाँ पर कि कब्र है, जैसे हम सीधे जाते हैं तो एक कब्र नज़र आती है, वो एक सेंटर है उस पूरी बिल्डिंग का। लेकिन दाहिनी तरफ उल्टे हाथ पर मस्जिद है, तो जाहिर सी बात है जो मुसलमान होंगे वो मस्जिद में जाएँगे।
जी। मस्जिद जाएगा।
तो इन दो चीज़ों के आधार पर आप कह सकते हैं कि हाँ ये इस्लामिक है। लेकिन सीधे हाथ पर जो तस्बीह खाना बना हुआ है वो किस लिए बना हुआ है? याद रखिए जो मुगल परिवार था वो पूरी तरह से मुसलमान नहीं था, उसमें राजपूत भी थे और उसमें सुन्नी भी नहीं थे, शिया भी थे।
बिल्कुल।
वो लोग कहाँ जाएंगे अपनी इबादत करने के लिए? तो ताजमहल और ऐसे बहुत सारे मकबरे जो हिंदुस्तान में हैं वो इस बात के गवाह हैं कि आपको अलग अलग लोगों को, जो अलग अलग धर्म के लोग होंगे, उनको कहीं ना कहीं पर एकोमोडेट करना है। और इस तरह से अब ये क्लासिफ ये जो यूरोपियन नज़र है उसमें ये बात फिट नहीं होती है।
उसमें हाँ बिल्कुल।
उसमें आप बिल्कुल क्लियर क्लियर कट करते हैं, ये ये है और ये ब्लैक एंड वाइट में देखते हैं।
ब्लैक एंड वाइट में देखते हैं जो हिंदुस्तान में जो प्री प्री ब्रिटिश पीरियड में जो धार्मिक पहचान या आइडेंटिटी के जो ग्रे जोन थे वो एक तरह से पूरे इरेज हो गए।
हाँ हम्म जी, तो इसलिए इसलिए ये एक आधुनिकता की समस्या थी, जो आधुनिकता भारत में आई ये उसकी समस्या थी, एक बात। अब दूसरी बात जो आपने कही उसका इम्प्लीकेशन बहुत ज़बरदस्त है। हम मुसलमान की बात करते हैं, हम और आप यहाँ पर बहुत आराम से कह देंगे चौदह पॉइंट दो, लेकिन ये चौदह पॉइंट दो इतने बड़े देश में इतने बिखरे हुए हैं, इसलिए हमेशा जब भी हम मुसलमान की बात करें या किसी भी धार्मिक समुदाय की बात करें भारत में, तो उसको दो स्तरों पर देखना चाहिए।
जी।
एक, उसका विमर्श क्या है, डिस्कोर्स क्या है। तो जो भी सेंसस या बड़ी बात है वो दरअसल मुसलमान, हिंदू या कोई भी अन्य धार्मिक समुदाय उसके विमर्श से जुड़ा हुआ है। ये विमर्श कहीं ना कहीं पर नॉर्मेटिव होता है, ये विचारों के स्तर पर बात करने वाली बात है। लेकिन एक रोजमर्रा की जिंदगी है और उस रोजमर्रा की जिंदगी में इस्लाम का तसव्वुर, हिंदुइज्म का तसव्वुर ये बिल्कुल अलग है, क्योंकि ये एक धरातल पर होने वाली चीज़ है। इसलिए इसके अंदर जो चीज़ें होती हैं उनका रिश्ता इस बड़ी बातचीत से क्या है उसको तय करना बड़ा ज़रूरी है। और आज़ादी के बाद ये हमें इस बात का शुक्रगुजार होना चाहिए हमारी सेकुलर लीडरशिप का कि उसने इस बात को समझा। और मैं फिर एक बार मॉन्यूमेंट्स का उदाहरण दूंगा, क्योंकि आमतौर पे और बहुत सारे उदाहरण दिए जाते हैं, इनकी बात नहीं होती है, कि अगर आप किसी भी मॉन्यूमेंट पर जाएं, भारत के स्मारक पर जाएं जिसमें हर हल्की सी भी कंट्रोवर्सी शामिल हो, और अगर आप देखें कि वो जो इतिहास लिखा हुआ है, जो उसकी इंट्रोडक्टरी हिस्ट्री लिखी हुई है, वो कैसी लिखी हुई है, अंग्रेजी में, हिंदी में मत देखिएगा।
जी। हाँ जी जी।
मैं कुतुब मीनार का आपको उदाहरण दूंगा।
जी।
कुतुब मीनार के गेट पर आप जाइए तो अंग्रेजी में ये लिखा होगा, the material of twenty seven temples re reused है ना?
रीयूज्ड हाँ।
लेकिन जो हिंदी में वो इबारत है वो लिखी हुई है कि ध्वस्त कर दिया गया। तो इसका मतलब ये हुआ और वो जो बात जो पहले के तीन चार सेंटेंसेस हैं उसके अलावा जो पूरा डिस्क्रिप्शन है वो उसके आर्टिस्टिक और आर्कियोलॉजिकल वैल्यूज के ऊपर है।
इस चीज़ को आपने पॉइंट आउट किया था जो एक फ़िल्म आपने कुतुब मीनार में बनाई थी उस पर भी आपने पॉइंट आउट किया था।
जी जी उसमें हमने हाँ तो तो, तो जो तर्क है वो ये है कि ये तो है भाई जो भी व्यक्ति वहाँ पहुंचेगा और वो ये देखेगा तो वो एक ख़ास पर्सपेक्टिव बनाएगा। इसीलिए जो हिंदुस्तान के और ख़ास तौर से इसमें नेहरू को याद करना चाहिए कि नेहरू इस बारे में बहुत कॉन्शियस थे कि हम इस तरह का इतिहास भारत का परोसें आज़ाद हिंदुस्तान में जो नॉन कंट्रोवर्शियल हो जिसमें कि इम्फेसिस जो हो वो आर्कियोलॉजिकल वैल्यूज़ पर हो और आर्टिस्टिक वैल्यूज़ पर हो।
जी।
अगर हम आर्ट और आर्कियोलॉजी के दृष्टिकोण से देखेंगे तो चीज़ें अलग नज़र आएँगी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के साथ जुड़ी हुई नज़र आएँगी।
जी। जी। जी सही बताया आपने। आखिरी सवाल आपसे क्योंकि हमको एक डेफिनेट कंक्लूजन की तरफ भी जाना है।
हम्म
बात तो हम लोग घंटों कर सकते हैं लेकिन हमारे दर्शकों के लिए संक्षेप में समझाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
मुस्लिम एग्जिस्टेंस पे बहुत प्रश्न चिन्ह है।
हम्म
इंटरनल डिलेमास हैं एक्सटर्नल थ्रेट्स हैं। अक्सर कहा जाता है एक्सटर्नल थ्रेट के कॉन्टेक्स्ट में बात करें अगर हम कहा जाता है कि ये लोग लॉयल नहीं है। वहाँ पे मोनोलिथ के तौर पे देखा ये लोग हो गए 14.2 लॉयल नहीं है। उसके प्रति उसमें एग्ज़ाम्पल दिया जाता है कि साहब खिलाफत की लड़ाई लड़े थे और गांधी ने सपोर्ट किया था तो गांधी भी उनके हैं इसलिए उनकी हत्या वाजिब थी।
हम्म हम्म
दूसरी बात ये उभर के आती है कि पुण्य भूमि तो ये नहीं है। जो पूरा का जो सावरकर का जो जो थीसिस है मोहन भागवत भी बोलते हैं कि हिंदू यहाँ पे तो जो भी रहते हैं हिंदू हैं।
हम्म हम्म हम्म
मतलब वो तो आपको भी हिंदू मानते हैं कि आप Islam मानते हैं लेकिन आप हिंदू हैं।
हम्म, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
तो इस पूरा का पूरा जो लॉयल्टी पुण्य भूमि और सब जो यहाँ पे जो भी देश में रहता है अगर आपने आपको नागरिक मानना चाहते हैं तो उसको अपना आपको हिंदू मानना होगा। इन सब चीज़ों को आप कैसे नेविगेट करते हुए देखते हैं?
देखिए मुझे कोई इसमें परेशानी नहीं है। अब ये अगर मैं अमीर खुसरो का उदाहरण दूँ तो वो अपने आप को गर्व से हिंदू कहते थे। तो क्या उनका हिंदू और भागवत जी का हिंदू फ़र्क है?
लेकिन उनका हिंदू अलग और ये भागवत में हिंदू फ़र्क
हाँ वो अपने आप को हिंदवी कहते थे। मैं यहाँ रहता हूँ तो मैं हिंदवी हूँगा ही। और ये भी अगर आप मिडिल ईस्ट में अभी भी चले जाएँ तो वो आपको हिंदू हिंदी या हिंदू बोलेंगे क्योंकि हमारी ज़बान है हम इस तरह से करते हैं। लेकिन मैं इसको अलग तरीके से देखता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि जो ये ख़ास तौर से ये जो लॉयल्टी वाली बात है ठीक है ये बड़ा बेतुका सा सवाल है। कोई भी व्यक्ति अब अगर मैं ये रोज़ जाकर अपने माँ बाप को ये कहूँ कि मैं आपसे प्यार करता हूँ I love you तो वो हंसेंगे। तो इस तरह से मैं रोज़ जो है वो खड़े होकर ये कहूँ कि I love my country, तो ये एक मुझे हास्यास्पद लगती है ये बात।
जी।
लेकिन जो मोहब्बत होती है मुल्क से या इससे, तो वो सवाल जो है वो आप एक सेगमेंट से पूछ कर, दरअसल आपका जब ये जैसे गालिब का बड़ा अच्छा शेर है कि आ, हर एक बात पे पूछते हो तुम कि तू क्या है, हर एक बात पे कहते हो कि तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि अंदाज़ गुफ्तगू क्या है, ये बातचीत का तरीका क्या है तुम्हारी।
हम्म। जी।
तो ये सवाल पूछने से पहले ये तो पूछो कि ये सवाल ठीक भी है कि नहीं। तो ये बेतुका सवाल है। पहली बात तो ये कि बेतुका सवाल है और बेतुके सवाल पर अपनी एनर्जी कभी भी नहीं ये करनी चाहिए। मैं दूसरी बात, मैं मौलाना आज़ाद की बहुत इज़्ज़त करता हूँ, मेरे लिए वो एक आदर्श है, लेकिन मैं उनकी इस बात से सहमत नहीं हूँ कि वो ये कहें कि जो उन्होंने इस बात का जवाब देने की कोशिश की, इस बात का जवाब उन्होंने इस इस तरह से देने की कोशिश की कि मैं एक ऐसा मुसलमान हूँ जो अपने जितनी मोहब्बत मैं अपने इससे करता हूँ, Islam से करता हूँ, उतनी वतन से करता हूँ।
जी। जी।
मेरे हिसाब से ये सवाल का जवाब नहीं होना चाहिए। सवाल का जवाब ये होना चाहिए कि अगर मैं वाकई इस मुल्क से मोहब्बत करता हूँ तो मुझे इसके इस मुल्क में रहने वाले हर आदमी से प्यार है।
हम्म।
यही गांधी जी का राष्ट्रवाद है और गांधी जी से बड़ा हिंदू कोई नहीं हो सकता।
बिल्कुल। जी।
तो मुझे लगता है कि मैं गांधी जन हूँ और मुझे लगता है कि मैं यहाँ के लोगों से प्यार करता हूँ।
हम्म।
As a as a teacher, as a researcher मुझे अपने स्टूडेंट से मोहब्बत है और मेरे लिए ये मोहब्बत मेरे वतन से मोहब्बत है। तो आपका सवाल गलत है, इसलिए मैं आपका जवाब तो नहीं दूंगा, लेकिन मैं जिस दिन ये मोहब्बत कम हो गई उस दिन मैं राष्ट्रद्रोही हो जाऊंगा। अगर मैं हिंदुस्तान के लोगों से मोहब्बत करना छोड़ दूं तो मैं राष्ट्र विरोधी होऊंगा। कोई भी व्यक्ति, और ये बिल्कुल सीधी सी बात है, गांधी जी की बात है, मेरी बात नहीं है। गांधी कहते हैं कि अगर आप लोगों से मोहब्बत नहीं करते तो फिर आप देशद्रोही हैं। तो मेरे ख्याल से ये इसका सबसे सही जवाब होगा।
सब एक एक डिलेमा ये उभर के आता है कि हम आज हिंदुस्तान में जो सबसे बड़ी जो राजनीतिक ताकत है, संघ परिवार की जो ताकत है, वो अपना का पूरा का पूरा जो उनका जो पॉलिटिकल कॉन्सेप्चुअलाइजेशन है वो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के बेसिस पे है।
हम्म हम्म हम्म
सांस्कृतिक राष्ट्रवाद और Islam, इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन है क्या? क्योंकि वो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद जो होते हैं ना, संस्कृति धर्म में कहाँ लाइंस ब्लर कर जाते हैं कुछ समझ में नहीं आता है।
हम्म
कहाँ संस्कृति, क्या संस्कृति है और क्या धर्म है, ये बहुत ही एक फ्लूइड स्टेटस में रह रही है।
हम्म हम्म हम्म
और पिछले तो साढ़े तीन दशक में मिड 1980 से जब से बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि का आंदोलन जो छिड़ के आया और मुद्दा बन के आया, बीजेपी को एक तरह से यहाँ तक पहुंचा दिया, तो ये और शार्पन हुआ है और वो लाइंस और पूरी तरह से ब्लर्ड हो गई हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो इसमें Islam कैसे आ, मतलब किस तरह से नेगोशिएट कर सकती है?
देखिए, Islam, फिर ये सवाल जो है मुझे लग रहा है कि इसको थोड़ा सा अलग तरीके से देखना चाहिए।
जी, क्योंकि सवाल आप ही फ्रेम कर पाएंगे मेरे से बेहतर, क्योंकि Islam के बारे में मेरी थियोरेटिकल या प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग बहुत ही लिमिटेड है।
और अभी एक किताब का मैं, हाँ हाँ बिल्कुल। नहीं, सवाल आपका जायज़ है। मुझे ऐसा लगता है कि इस सवाल को थोड़ा अलग तरीके से देखना चाहिए। अभी राजीव भार्गव की एक बहुत अच्छी किताब आई है और उसके अंदर जो लेख है वो बुनियादी तौर पर जो हमारी नैतिकता है उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं।
जी। जी।
अगर हम हिंदुस्तान में इन दो धर्मों को देखें तो उसको देखने के दो तरीके हो सकते हैं।
हम्म।
पहला तो ये हो सकता है कि ये हमेशा झगड़ रहे थे। याद रखिए, दो जो कहा जाता है, हाँ, कि दो संस्कृतियाँ हैं और दो संस्कृतियाँ यहाँ साथ रह रही हैं और झगड़ा करें, हाँ, और वो एक हज़ार साल से लड़ रही हैं, यानी एंडलेस लड़ाई हो रही है।
जो कहा जाता है, जो आज हाँ। दो दो जन हैं, दो जन हैं, हिंदू अलग, मुसलमान अलग।
तो एक एक 1200 साल की गुलामी, तो एक तो ये है, अगर 1200 साल की गुलामी थी तो मुसलमान इतने गरीब नहीं होने चाहिए थे जितने कि आज हैं।
बारह सौ साल की गुलामी। जी, आज हैं।
पहली बात तो ये है, मुसलमान हमेशा गरीब थे। इसकी वजह ये थी कि इस्लाम उन तबकों ने, और इसीलिए पासमानदा का सवाल जो है बहुत अहम सवाल है, कि ये उन तबकों ने इस मज़हब को स्वीकार किया जो बहुत गरीब थे, और वो उस ज़माने में भी गरीब थे जब यहाँ पर की मुस्लिम रूल था, और वो अभी भी हैं।
जी, बिल्कुल बिल्कुल। जो जो गरीब थे। और अभी भी हैं, और अभी भी हैं।
ठीक है, तो इस, इस सवाल को देखने का सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, संस्कृति जो है वो नैतिक होती है। अगर आपकी संस्कृति में विद्वेष होगा और नैतिकता नहीं होगी तो वो संस्कृति नहीं हो सकती और राष्ट्रवाद नहीं हो सकता। तो इस्लाम हो, हिंदू धर्म हो या हिंदुत्व हो, वो तभी मीनिंगफुल होगा जब उसमें नैतिकता होगी।
जी।
तो अगर सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की नैतिकता क्या है, ये सवाल मेरी अभी भी समझ में नहीं आता है, क्योंकि इस सांस्कृतिक राष्ट्रवाद में नैतिकता नहीं है।
जी।
ये हमेशा मारकाट की बात करता है, ये कभी भी मिलाकर चलने की बात। अंतिम उदाहरण मेरे पता नहीं क्यों आज एग्जाम्पल्स जो है मेरे मॉन्यूमेंट से आ रहे हैं।
जी।
अभी तरुण विजय ने एक बड़ा अच्छा लेख लिखा, ठीक है, और उन्होंने कहा कि बहुत सारे ऐसे मॉन्यूमेंट्स भी हैं, ऐसे स्मारक हैं जिनको हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं और उनका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। वो ये नहीं जानते, जो मैंने अभी कहा, कि किसी भी स्मारक का स्मारक बनना केवल इतिहास का सवाल नहीं होता, उसकी आर्टिस्टिक वैल्यू होती है, उसकी आर्कियोलॉजिकल वैल्यू होती है।
जी।
तो आर्कियोलॉजी और आर्ट आर्ट जो है वो हमेशा इवॉल्व होते हैं। वो ऐसा नहीं होता कि मैं अपना मज़हब लेकर उसमें घुसा दूं, क्योंकि जो पत्थर होता है उसको जब तराशा जाता है तो ये पूरा आपके हाथ में नहीं है कि वो कैसा बनेगा।
जी।
पत्थर की अपनी एक नेचुरल इंस्टिंक्ट होती है, आप उसको वैसा ही बना सकते हैं।
हम्म।
तो जो जैसा पत्थर चाहेगा, तो जो पत्थर है वो भारत है, और उसने ऐसा चाहा, इसीलिए जो भारत में बिखरे हुए स्मारक हैं वो हमारी एकता के प्रतीक है।
जैसा पत्थर भी चाहेगा। जी।
शायद मैं ज़्यादा भाषण दे रहा हूँ, मैं माफ़ी चाहूँगा।
नहीं नहीं, भाषण नहीं दे रहे हैं आप, बहुत सही बताएँ। आ, आपने मतलब बहुत ही सिंप्लिसिटी के साथ आपने बहुत ही कॉम्प्लेक्स चीज़ों को समझाया है, तो उसके लिए मतलब बहुत धन्यवाद। अगर हम नंबर्स की बात करें तो नंबर्स में हमारे मिनट बहुत हो गए हैं, तो हमको मुझे लगता है कि श्रोताओं के लिए इतना डोज काफ़ी है आज के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। <laughs> ठीक है।
आगे फिर बात होती है कि बहुत जटिल सवाल हैं ये कि हिंदुस्तान में इस्लाम जो Islam आप समझते हैं उससे अलग है। ये हमारे ज़्यादा करीब है तो एक नए तरीके से समझने की बहुत ज़रूरत है। नमस्कार।